अग्रकुल के प्रवर्तक परम प्रतापी सेवा और समर्पण के प्रतीक महाराजा श्री अग्रसेन जी की जयंती पर सभी अग्रबंधुओं और देशवासियों को हार्दिक शुभकामनाएं, प्रणाम। महाराजा अग्रसेन जी का जीवन सदैव जनसेवा और सत्कार्यों के लिए समर्पित रहा। उन्होंने सदैव अपनी प्रजा के हितों के बारे में सोचा और जन कल्याण के लिए कार्य किए। वे अपने समय में बहुत आगे थे सामाजिक सेवा के लिए। उन्होंने अपनी प्रजा को समृद्ध और कुशल बनाने के लिए एक नई सोच के साथ काम किया। उन्होंने समाज को जोड़कर किस तरीके से अपनी जमरा को समृद्ध और कुशल बना सकते हैं, उसके लिए उनका उस समय का सोच विचार आज भी यथार्थ में सही है। महाराजा अग्रसेन जी ने अपने शासनकाल के अंदर समानता और न्याय का शासन चलाया। उन्होंने प्रयास किया कि न्याय मिले, समानता मिले और इसीलिए आज अग्रसेन जयंती पर हम महाराजा अग्रसेन जी को याद करते हैं, उनके विचारों, उनके सिद्धांतों से प्रेरणा लेते हैं। मैं कह सकता हूं कि राजाओं के राज में भी और राजाओं के बाद आज़ादी के आंदोलन में और आज़ादी के आंदोलन के बाद लोकतंत्र के अंदर भी अग्रवाल समाज का इस समाज में बहुत बड़ा योगदान है, इस देश के अंदर बहुत योगदान है, क्योंकि अग्रसेन महाराज जी की संस्कार विचार ही सेवा और समर्पण के रहे। संपूर्ण समाज की सेवा और समर्पण का लक्ष्य रखकर आज भी अग्रवाल समाज काम करता है। मुझे पता है कि जब विद्यालय नहीं हुआ करते थे उस समय विद्यालय खोलकर शिक्षा देने का काम किया, मरीजों के लिए हॉस्पिटल नहीं होते थे, हॉस्पिटल खोलने का काम किया, राहगीर किलोमीटर दूर से आते थे, उस समय आवागमन के साधन नहीं थे, धर्मशाला बनाने का काम किया। इसलिए निर्माण एक रुपया और एक ईंट, ये निर्माण के संस्कार आज भी अग्रवाल समाज में है। चाहे किसी भी आपदा हो, संकट हो, हर आपदा संकट के अंदर अग्रवाल समाज हमेशा सबसे आगे रहता है। केवल समाज में नहीं, संपूर्ण समाज के अंदर उनका योगदान आज भी हम याद करते हैं। हमें आज के दिन महाराजा अग्रसेन जी के विचार और सिद्धांतों को आगे ले जाकर आने वाली पीढ़ी भी इसी तरीके से सामाजिक सेवा के प्रति कटिबद्ध रहे, उनका समर्पण रहे और किस तरीके से हम समाज में परिवर्तन ला सकते हैं, हम कैसे समाज में समृद्धि खुशहाली ला सकते हैं, इसलिए अग्रवाल समाज हमेशा योगदान देता रहता है। मुझे आशा है कि महाराजा अग्रसेन जी की जयंती हमें नई प्रेरणा देगी और हम बहुत उत्साह से और उमंग से काम करेंगे और समाज में सामाजिक आर्थिक परिवर्तन में अग्रवाल समाज का योगदान रहे, ऐसी मेरी आप सबसे अपेक्षा है। पुनः अग्रसेन जयंती की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई।